नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग बायोलॉजी का क्वेश्चन देखेंगे और इसमें जो क्वेश्चन बताया जा रहा है हूबहू एग्जाम में आपको वैसे क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे। तो जो पिछला क्लास नहीं किए हैं प्लेलिस्ट में जाएंगे, सारा आपको पार्ट बाय पार्ट मिल जाएगा। ठीक है, तो पीछे का जो भी पार्ट है वो भी आप लोग देख लीजिए एग्जाम से पहले, क्योंकि एग्जाम तक आपको पूरा प्रिपेयर हो जाना है एग्जाम के लिए और याद भी करना है। ठीक है, तो जल्दी से आज ही जाके देख लीजिए सब। पहला क्वेश्चन है आज का VVI जो एग्जाम में देखने को मिलेगा, युग्मक जनन और भ्रूणोद्भव के बीच अंतर स्पष्ट करें। ठीक है, हिंदी English दोनों में दे देता हूं मैं। तो यहाँ पे देखेंगे युग्मक बनाने की, ठीक है, दो कॉलम ऐसे बनेगा, युग्मक जनन और भ्रूणोद्भव। तो युग्मक बनाने की प्रक्रिया युग्मक जनन कहलाती है और इस प्रक्रिया में नर तथा मादा दोनों युग्मक बनाते हैं और जाइगोट से भ्रूण बनाने की प्रक्रिया को भ्रूणोद्भव कहा जाता है और इस प्रक्रिया में जाइगोट की कोशिका का विभाजन होता है। वही बात करें आगे सेकेंड नंबर, इस प्रक्रिया में मियोसिस प्रक्रिया द्वारा द्विगुणित मियोसाइट्स से नर तथा मादा का युग्मक निर्माण होता है। अगर भ्रूणोद्भव की बात करें तो इस प्रक्रिया में द्विगुणित जाइगोट के बार बार माइटोटिक कोशिका विभाजन के फलस्वरूप भ्रूण का निर्माण होता है। ठीक है, English वाले भी यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, समझते चलेंगे, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है आपका अनिषेक जनन से क्या समझते हैं, What do you understand by parthenogenesis. ठीक है, तो पढ़ेंगे कुछ प्राणियों जैसे कि रोटिफर्स, मधुमक्खी, पक्षी आदि में बिना निषेचन की, बिना निषेचन की क्रिया के संपन्न हुए, बिना निषेचन की क्रिया के संपन्न हुए ही किसका निर्माण होता है, नए जीव का निर्माण हो जाता है और इस प्रकार की घटना को अनिषेक जनन कहा जाता है। ठीक है, समझ गए। और English वाले लिख लेंगे यहाँ पे, Parthenogenesis is a process in which the female gamete, in which the female gamete of some organisms like rotifers, honeybee and birds, turkey, undergoes development to form new organism, undergoes development to form new organism without fertilization. ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सारा VVI है और आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है आपका एंटीबॉडी के कार्यों का उल्लेख करें। तो हिंदी और English दोनों में हम लोग देखेंगे, पहले हिंदी में देख लेते हैं। एंटीबॉडी निम्नलिखित रूप से कार्य करता है। पहला बात करें तो जीवाणु को एंटीबॉडी इस तरह आवृत ढक देता है, जिससे फैगोसाइट उसे पहचान सकता है, जिससे फैगोसाइट उसे क्या करता है, पहचान सकता है, और इसे ही ऑसोनाइजेशन कहते हैं, इसे ही ऑसोनाइजेशन कहते हैं। सेकेंड पॉइंट है, एंटीबॉडी बैक्टीरिया द्वारा स्रावित विषाक्त पदार्थ को उदासीन बना देता है। एंटीबॉडी बैक्टीरिया द्वारा स्रावित विषाक्त पदार्थ को उदासीन बना देता है और उसे उदासीनता कहते हैं। थर्ड पॉइंट है, एंटीबॉडी एंटीजन से संयुक्त होकर बृहद आकार अघुलनशील जटिल पदार्थ तैयार करता है। एंटीजन जो एंटीजन के विशेष जैव कार्य में बाधा पहुंचाता है और इसे एग्लूटिनेशन कहते हैं। ठीक है, English की बात करें तो क्वेश्चन है mention the function of antibody. तो फर्स्ट पॉइंट होगा antibody guard the bacteria in such a way that phagocytes identify them easily. This is called opsonization. Second point, antibody neutralize the toxins produced by bacteria. This is called, this is called neutralization. And the third point, through combining with antigen, antibody makes a macromolecular insoluble complex substance which inactivates the vital function of antigen. This is called agglutination. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। संलग्नता तथा विनिमय में अंतर स्पष्ट करें। तो दो तरह का, का बॉक्स यहाँ पे बनाएंगे, संलग्नता और विनियमन। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे संलग्नता किसी गुणसूत्र के जीन्स को साथ साथ रखती है और विनिमय गुणसूत्र के जीन को पृथक करके रखती है, जिससे नए संयोग बनते हैं। जीन्स के पास स्थित होने पर संलग्नता की तीव्रता बढ़ती है, जबकि जीन्स के अधिक समीप होने पर विनिमय की आवृत्ति घटती है। उसी तरीके से इसके द्वारा जनक लक्षण संतति में बने रहते हैं और विनिमय में ये संतान के जनक लक्षणों को बदल देते हैं। चार नंबर में अनुवांशिकी विज्ञों द्वारा जीवों में नई प्रजाति के निर्माण को रोकते हैं और ये नई प्रजाति के निर्माण में सहायक होते हैं। English की बात करें तो डबल बॉक्स यहाँ पे बना लेंगे, differentiate between linkage and crossing over. तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, और थ्री फोर पार्ट का भी स्क्रीनशॉट यहाँ से ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी के सिद्धांत को लिखें। जैव प्रौद्योगिकी के विकास में दो प्रमुख तकनीकों का योगदान है। पहला है अनुवांशिकी अभियांत्रिक और सेकंड है रासायनिक अभियांत्रिक। तो फर्स्ट लिखेंगे अनुवांशिक अभियांत्रिकी। तो अनुवांशिक अभियांत्रिकी वह प्रौद्योगिकी है जिसके द्वारा किसी भी जीवन से डीएनए या जीन निकालकर किसी अन्य जीवन के जीन के साथ युग्मित किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में अनुवांशिक अभियांत्रिक को युग्मित डीएनए प्रौद्योगिकी भी कहा जाता है। सेकेंड लिखेंगे रासायनिक अभियांत्रिक। प्रक्रमों में रोगाणुहित वातावरण बनाकर केवल वांछित सूक्ष्मजीवों को सुकेंद्रिकी कोशिकाओं में वृद्धि कर अधिक मात्रा में जैव प्रौद्योगिकी उत्पादों का निर्माण किया जाता है, जैसे एंटीबायोटिक्स, टीके, एंजाइम का उत्पादन। ठीक है, English वाले ध्यान देंगे। राइट प्रिंसिपल ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, तो इसका आंसर हो जाएगा principle of biotechnology. Biotechnology based on two main techniques, पहला जेनेटिक और सेकेंड बायोकेमिकल्स। ठीक है, यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट लेके आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ध्वनि प्रदूषण के नियंत्रण के उपाय को लिखें। तो ध्वनि प्रदूषण के नियंत्रण के उपाय निम्नलिखित हैं। पहला है अधिक शोर पैदा करने वाली मशीनों के स्थान पर कम शोर करने वाली मशीन लगानी चाहिए। आबादी से दूर औद्योगिक इकाइयों को स्थापित की जानी चाहिए। लाउड स्पीकर एवं तेज आवाज पैदा करने वाले यंत्रों को पूर्ण प्रतिबंध लगाना चाहिए। ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण के लिए बने कानून की कड़ाई से अनुपालन होनी
डाउटनट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और 5 सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास 6 से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास 9वीं से 12वीं के बच्चों के लिए चल रही है English और हिंदी मीडियम में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। 3 करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
चाहिए। Right and control of sound pollution, control of noise pollution. First one, there could be developed gadgets to control noise at source of noise. Second point, industrial units should be established away from high density populated area. Second, loudspeakers should be banned. Fourth, sound absorbers should be used. And the fifth, for control of sound pollution, the law should be enforced effectively. ठीक है, नेक्स्ट है एंटीबॉडीज तथा इंटरफेरेंस में अंतर बताएं। इंटरफेरेंस एंटीबॉडीज, तो पहले लिखेंगे यह सूक्ष्मजीव के संक्रमित किसी भी कोशिका से स्रावित होता है।
सेकंड पॉइंट है, ये केवल प्लाज्मा की बीटा कोशिकाओं से उत्पन्न होते हैं। सेकंड पॉइंट, ये तीव्र प्रतिक्रिया दर्शाते हैं किंतु अस्थायी सुरक्षा प्रदान करते हैं। जबकि सेकंड पॉइंट इसका होगा, ये धीमी क्रिया वाले किंतु दीर्घकालीन सुरक्षा प्रदान करते हैं। थर्ड पॉइंट, कोशिकाओं के अंदर क्रिया करते हैं और थर्ड पॉइंट कोशिका के बाहर क्रिया करते हैं। और इसका फोर्थ पॉइंट होगा, ये शरीर का द्वितीय रक्षा स्तर बनाते हैं और ये है शरीर का तृतीय रक्षा स्तर बनाते हैं। English की बात करें तो give differences between give difference between interference and antibodies. Antiferous antibodies का दो कॉलम बनाएंगे। These are produced by anti by micro veneficated cell and these are produced only by plasma beta cells. Second point, these are quick in action but gives a temporary protection against microbes. And the second point, these are slow in action but give a long lasting protection against antigens. Third point, these act inside the cell. And the third point, ये क्या है, सेल के बाहर ही काम करता है। These act outside the cells. And the fourth point, from the body second line of defense. And the fourth point, from the body third line of defense. Next है, जलवाहित रोगों के रोकथाम के लिए आप क्या करेंगे। संदूषित जलवाहित रोगों जैसे टाइफाइड, अतिसार जैसे रोगों के रोकथाम हेतु हमें स्वच्छ जल का प्रयोग अपने जीवन में करना चाहिए। तो English में है, what will you do for prevention of water borne disease, typhoid and dysentery like contaminated water borne disease can be prevented by using pure water in daily life. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। जो भी पहले की वीडियो नहीं देखे हो जाके प्लेलिस्ट में देख लीजिए। और आपको बता दें कि आज शाम छः बजे फिर लाइव क्विज होगा, तो क्विज में ज़रूर पार्टिसिपेट करें, तभी आपको पता चल पाएगा कि आपका एग्ज़ाम का लेवल क्या है और आप एग्ज़ाम के लिए कितने तैयार हो और एग्ज़ाम में कितने मार्क्स वहाँ पे ला सकते हो। ठीक है, तो शाम छः बजे की क्विज में आप लोग ज़रूर मिलें। और एक और बड़ी बात जो बताना चाहूँगा कि एग्ज़ाम के टाइम अगर चाहते हो कुछ अच्छा करना तो जितना भी क्वेश्चन आउट सीरीज की जितनी भी वीडियोज़ हैं सिर्फ और सिर्फ उसे जाके याद कर लो। यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोज अवेलेबल है, लेकिन वो टाइम वेस्ट है। ठीक है, आप जाके क्वेश्चन आउट सीरीज की वीडियो लगाइए, जो एग्जाम में आने वाला है सिर्फ उसे ही पढ़िए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.